की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। फिलहाल जेबीटी जीओएआईटी पोस्ट कोड 817 और एनटीटी भर्ती को लेकर नई अपडेट हम आपको आज के इस बुलेटिन में देने वाले हैं। बात करना चाहेंगे चार नए मुख्य संसदीय सचिवों से जुड़ी भी। हालाँकि पहले ही इन्हें यहाँ पर ये मुख्य संसदीय सचिव की कमान सौंप दी गई थी, लेकिन अभी तक जिम्मेदारी नहीं सौंपी गई थी। सरकार की ओर से फिलहाल इसे लेकर भी यहाँ आदेश जारी हो चुके हैं। जो चार सीपीएस बच रहे थे, किसे कौन से विभाग के साथ यहाँ अटैच किया गया है, यानी कि कौन से मंत्री के साथ इन्हें विभाग का जिम्मा यहाँ पर सौंपा गया है, बिल्कुल अपडेट हम आपको देने वाले हैं। देवभूमि क्षत्रिय संगठन बिल्कुल वही संगठन है जिन्होंने पूर्व सरकार में ये डिमांड उठाई थी कि स्वर्ण आयोग का गठन किया जाए। एक बारी फिर हुंकार भरी गई है इसी संगठन की ओर से। अपडेट ये भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे क्योंकि himachalpradesh में अगले कल से मौसम करवट बदलने वाला है और 23 जनवरी से 26 जनवरी तक मौसम इसी तरह का बना रहेगा। हालाँकि 24 जनवरी को येलो Alert बारिश और बर्फबारी को लेकर जारी किया गया है मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में और ऊपरी क्षेत्रों में, यानी कि भारी हिमपात यहाँ देखने के लिए मिल सकता है। फिलहाल अभी तक क्योंकि बर्फबारी को लेकर इंतजार ही बना हुआ है। ऊपरी क्षेत्रों में भी पिछले वर्ष के मुकाबले काफी कम बारिश और बर्फबारी हुई है। मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में अभी तक बारिश बर्फबारी नहीं हुई है। हालाँकि रोजाना सुबह से शाम तक यहाँ मेघ छाए रहते हैं, सर्दी काफी बढ़ रही है और एक तरह से कोहरे को लेकर भी अभी निचले क्षेत्रों में Alert जारी किया गया है, विजिबिलिटी का खतरा बना रहेगा। लेकिन इस बार मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जो Alert जारी किया गया है ये कितना सही साबित होता है 23 से 26 जनवरी के बीच, ये बिल्कुल यहाँ देखने वाली बात रहेगी। एक चीज आपको और बता देते हैं, क्योंकि बीते दिनों हल्की बर्फबारी हुई थी ऊपरी क्षेत्रों में, काफी ज्यादा नुकसान क्योंकि इस दौरान हो जाया करता है, सड़कों पर फिसलन पैदा होती है, गाड़ियाँ दुर्घटनाग्रस्त भी हो जाती हैं और इसके अतिरिक्त अभी 200 के करीब लाहौल स्पीति और आसपास के क्षेत्रों में सड़कें बंद ही बताई जा रही हैं। ऐसे में अगर एक बार फिर बर्फबारी होती है तो स्थानीय लोगों के लिए ये परेशानी बन जाती है। वहीं जेबीटी पदों से जुड़ी भी जानकारी देना चाहेंगे। दरअसल क्योंकि आंकड़ा आज हमने निकाला है, सरकारी स्कूलों में लगातार जेबीटी के पद खाली होते जा रहे हैं। फिलहाल यह आंकड़ा 3798 तक पहुँच चुका है, यानी कि इतने पद खाली चल रहे हैं और छात्रों पर भी इसकी भारी मार पड़ रही है। फिलहाल बैच वाइज आधार पर तो अभी देखिए जेबीटी की भर्ती शुरू हो चुकी है। कुछ एक जिलों में नए जेबीटी तैनात भी कर दिए गए हैं। जिन जिलों में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है वहां पर भी जल्दी हो जाएगी, क्योंकि सरकार की ओर से बैच वाइज आधार पर नियुक्ति के लिए यहाँ परमिशन दे दी गई थी, लेकिन कमीशन आधार पर अभी अभ्यर्थी इंतजार में ही बने हुए हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार तो राज्य सरकार को भी है और उसके बाद ही इसमें फिर कुछ हो पाएगा। दरअसल अभी कुछ समय पहले ही यहाँ जिस तरह से टेट की परीक्षा में बीएड को पात्र मान लिया गया था तो जेबीटी अभ्यर्थियों का विरोध काफी ज्यादा बढ़ गया था। अब देखना होगा इनके हक में फैसला आता है या नहीं, क्योंकि अभ्यर्थी भी ये चाह रहे हैं कि सरकार वहाँ अपनी बात कहे कोर्ट में और फिर इनके पक्ष में यहाँ फैसला आ सके और दूसरी बात फिर इन्हें नियुक्तियाँ जल्दी मिल पाएंगी। लेकिन इंतजार इनका भी अभी फिलहाल बढ़ते हुए ही नजर आ रहा है। दरअसल मांग इनकी ओर से यही रखी जा रही है कि जो जेबीटी के पद हैं उसमें जेबीटी के अभ्यर्थियों को ही नौकरी प्रदान की जाए, बीएड को उसमें क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा है। इसी वजह से अभी कमीशन आधार पर यह मामला लंबित है कोर्ट में, देखना होगा कब तक इस पर फैसला आता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि स्कूलों में पद खाली चल रहे हैं, जो पुराने जेबीटी थे वो रिटायर भी हो रहे हैं और इस बीच काफ़ी सारी समस्याओं का सामना छात्रों को करना पड़ रहा है, क्योंकि सरकारी स्कूलों में तब तक पढ़ाई में सुधार नहीं हो सकता है जब तक वहां शिक्षकों के सभी पद भरे नहीं रहेंगे। एनटीटी भर्ती की बात करें तो बिल्कुल यहाँ पर भी विषय कुछ ऐसा ही बना हुआ है। देखिए, प्री प्राइमरी कक्षाओं में लगातार एनरोलमेंट बढ़ती जा रही है सरकारी स्कूलों में। अभी 2018 के आंकड़े की बात करें तो महज दो फीसदी था, लेकिन 2022 में 20 फीसदी आंकड़ा पहुंच चुका है, यानी कि 18 फीसदी एनरोलमेंट जरूर बढ़ी है। लेकिन इन छात्रों को पढ़ाने के लिए वहां पर शिक्षक ही नहीं है। प्री प्राइमरी कक्षाओं के लिए ये भर्ती यहाँ पर होनी थी एनटीटी की, अभी तक नहीं हो पाई है। इस पर भी कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। जेबीटी पर ही ये जिम्मा छोड़ा गया है कि प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने का वो काम करे। दूसरी ओर अगर एनटीटी भर्ती की बात करें तो पूर्व सरकार में इनके लिए देखिए पॉलिसी यहाँ पर बना दी गई थी, सैलरी स्ट्रक्चर क्या होगा ये भी तय हो चुका था, एक तरह से पूरा मसौदा इनके लिए तैयार हो गया था और इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को ये जिम्मा सौंप दिया गया था कि जल्दी ही इनकी भर्ती करवाई जाए। लेकिन फिर आचार संहिता लागू हो गई थी, फिर ये शिक्षा विभाग और कॉरपोरेशन एक दूसरे पर ही पलटवार करते हुए रह गए कि आखिरकार अब चुनाव आयोग से किसे यहाँ पर इसे लेकर अनुमति मांगनी है। अनुमति किसी ने भी नहीं मांगी, सत्ता परिवर्तन उसके बाद हो गया और नई सरकार का तो सबसे बड़ा फैसला ही और सबसे पहला फैसला ही ये था कि जितने भी फैसले लास्ट सिक्स मंथ्स में पूर्व सरकार ने लिए हैं उन्हें रिव्यू किया जाएगा। एनटीटी भर्ती उसमें से एक है। हालांकि देखिए, जब शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर से हमने बात की थी तो उनका ये कहना था कि भर्ती जरूर होकर रहेगी, जो पंद्रह हजार के करीब महिलाएं हैं उन्हें डरने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन नए सिरे से भी इनके लिए अब नई सरकार यहाँ पर पॉलिसी बना सकती है। यानी कि पहले जो कुछ प्रावधान यहाँ तय हुए थे उससे हटकर इस भर्ती को अब यहाँ रूपरेखा दी जा सकती है। अब ये क्या होगी आने वाला समय ही यहाँ पर बता पाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सरकारी स्कूलों में जो छात्र हैं वो एक तरह से तरस रहे हैं अपने शिक्षकों के लिए, क्योंकि पद काफी संख्या में वहां खाली चल रहे हैं। अब JOAIT पोस्ट कोड 817 की बात करें, इनके लिए राहत भरी खबर भी हालांकि ये कहना चाहेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ जो मंत्री विक्रमादित्य सिंह है उनकी ओर से सोशल मीडिया पर पोस्ट साझा की गई है, जिस पोस्ट के जरिए उन्होंने पोस्ट कोड 817 के अभ्यर्थियों को मिलने के लिए बुलाया है। अब ये अगले कल उनसे मिलने के लिए जाते हैं या नहीं देखा जाएगा, क्योंकि देखिए इससे पहले जब ये सीएम सुक्खू से मुलाकात करने के लिए आए तो काफ़ी ज़्यादा रोष में आ गए थे, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने मुलाकात सताईस दिसंबर को की थी, फिर सीएम ने इन्हें कहा था कि बीस दिसंबर को इनसे मिलने आए। काफ़ी संख्या में सैकड़ों के हिसाब से ये सचिवालय में 20 दिसंबर को पहुंच, माफ़ी चाहेंगे 20 जनवरी को पहुंच भी गए और 20 जनवरी को जब ये मिलने के लिए पहुंचे तो फिलहाल स्थिति कुछ इस तरह की बनी कि सुबह से लेकर शाम तक इन्हें इंतजार करना पड़ा। जब सीएम सुक्खू इनसे नहीं मिले तो ये काफ़ी ज़्यादा रोष में आ गए थे, कुछ एक काफ़ी भावुक भी हो गए थे। अपने साथ कुछ एक पोस्टर्स लेकर आए थे जिसके जरिए ये ये दावा कर रहे थे कि सत्ता में आने से पहले कांग्रेस ने ये दावा किया था कि इनके साथ कांग्रेस की सरकार खड़ी रहेगी और इनकी नियुक्तियां भी होगी, लेकिन अब तो इनसे मिल भी नहीं रही है। हालांकि फिर शाम के वक्त सीएम सुक्खू ने इनसे मुलाकात की थी, इनकी भर्ती को लेकर जो भी उचित कदम उठाए जा सकते हैं उन्हें उठाने की बात भी यहां पर कही गई थी, आश्वासन इन्हें पूरी तरह से दिया गया। लेकिन अब उसके बाद मंत्री विक्रमादित्य सिंह की ओर से भी पोस्ट साझा हुआ है, तो अब काफ़ी संख्या में अगले कल सचिवालय में ये मंत्री से मिलने के लिए आ सकते हैं, अपनी समस्या रख सकते हैं। दरअसल 25 जनवरी को क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इन्हें लेकर भी सुनवाई होने वाली है और इनका ये कहना है कि अभी कोर्ट के फैसले का इंतजार ना करके कंडीशनल नियुक्तियां इन्हें दे दी जाए, लेकिन कंडीशनल नियुक्ति भी तभी संभव है अगर यहाँ आयोग की कार्यप्रणाली को फिर से बहाल किया जाए। हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग की कार्यप्रणाली सस्पेंड है, इसमें लगभग दो महीने का समय सरकार की ओर से मांगा गया था क्योंकि यहाँ उन सभी पेपर्स को लेकर जांच हो रही है जिनके लीक होने का मामला यहाँ सामने आया था। लेकिन इन अभ्यर्थियों का ये कहना है कि इनके साथ अब देरी ना की जाए क्योंकि इनके तो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट भी घोषित हो गया था। लगभग चार साल हो गए हैं, चार साल में ये कहीं जाकर प्रक्रिया पूरी हुई थी, नियुक्तियां इन्हें मिलनी थी, लेकिन फिर नियुक्तियां मिलने से पहले एक और विवाद यहां सामने आ गया कि आयोग की कार्यप्रणाली ही सस्पेंड कर दी गई। दूसरा मामला इनका ये है कि कोर्ट में भी मसला चल रहा है, लेकिन इनकी ओर से बात ये कही जा रही है, हवाला ये दे रहे हैं अभ्यर्थी की जब जेबीटी को कंडीशनल नियुक्ति दे दी जा सकती है तो फिर इन्हें क्यों नहीं दी जा रही है, या फिर किसी और एजेंसी को या फिर लोक सेवा आयोग को इनकी नियुक्ति का जिम्मा सौंप दिया जाए अगर हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग जल्दी बहाल नहीं होगा। ये भी इनकी ओर से कंडीशन रखी गई है। सोच विचार किया जाएगा इनकी इस समस्या पर, यह कहा गया था सीएम सुक्खू की ओर से। लेकिन अब बाकी के मंत्रीगण जिन्होंने सत्ता में आने से पहले इनके साथ वायदा किया था, एक कमिटमेंट हुई थी, वो इनके लिए कितना स्टैंड लेते हैं ये अगले कल पता चलेगा, क्योंकि मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने खुद इन्हें मिलने के लिए बुलाया है। एनएचएम पॉलिसी को लेकर भी यहाँ जरूर बात करना चाहेंगे। दरअसल ये कर्मचारी पिछले चौबीस सालों से सेवाएं दे रहे हैं एनएचएम के तहत, लेकिन अभी तक रेगुलर नहीं हो पाए हैं, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पर ही इनकी सेवाएं ली जा रही हैं। तो अब इनकी ओर से भी ये मांग उठी है कि रेगुलर इन्हें किया जाए। हालांकि पूर्व सरकार में इनके लिए देखिए यहाँ ड्राफ्ट तैयार हो गया था, लेकिन ड्राफ्ट पर सरकार से अनुमति नहीं मिली थी, कुछ ना कुछ पेज बीच में फंस रहे थे और सर्व शिक्षा अभियान के तर्ज पर इनके लिए ये ड्राफ्ट तैयार किया गया है। इसके लिए स्पेशली एक कमेटी का गठन हुआ था। अभी ये भी इंतजार में ही बने हुए हैं कि आखिरकार कब तक इन्हें रेगुलर किया जाएगा। दरअसल सबसे पहले 2017 में वीरभद्र सरकार ने ही इनसे ये वायदा किया था कि इन्हें रेगुलर किया जाएगा, क्योंकि डिमांड इनकी ओर से ये उठ रही है कि इतने सालों से कॉन्ट्रैक्ट आधार पर ही सेवाएं दे रहे हैं तो कोई वित्तीय लाभ भी इन्हें नहीं मिल रहा है। चौबीस सौ के करीब इनकी संख्या है।
अब इनकी ओर से वर्तमान सरकार के समक्ष यही हवाला दिया जा रहा है कि पूर्व में कांग्रेस की सरकार ने जो वायदा किया था, वर्तमान में क्योंकि फिर से कांग्रेस की सरकार बनी है तो जल्दी ही यहाँ पर इनके मसले पर गौर कर इन्हें रेगुलर कर दिया जाए। जब ओपीएस बहाल हो सकती है कर्मचारियों के लिए तो ये 2400 के करीब कर्मचारी रेगुलर क्यों नहीं हो सकते हैं। तो अभी देखना होगा इन्हें लेकर भी क्या कुछ होता है, क्योंकि जैसा कि एक चीज़ हम कह रहे हैं कि लास्ट सिक्स मंथ्स के फैसलों को रिव्यू कर रही है अभी वर्तमान सरकार, जो कि पिछली सरकार की ओर से लिए गए थे और उसमें एक एनएचएम पॉलिसी ड्राफ्ट भी है। अब इस ड्राफ्ट को मंजूरी मिलती है या नहीं, या नए सिरे से अब इस ड्राफ्ट को भी बनाने की बात होगी, लगभग यहाँ पर ये देखा जाएगा। देवभूमि क्षत्रिय संगठन से जुड़ी अगली अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं। दरअसल संगठन के जो अध्यक्ष थे रुमित सिंह ठाकुर, क्योंकि पहले भी इनकी ओर से कई उग्र आंदोलन किए गए हैं। धर्मशाला में तपोवन विधानसभा परिसर का भी इन्होंने घेराव किया था। हजारों की संख्या में वहां संगठन के कार्यकर्ता पहुंचे हुए थे। ऐसा ही माहौल कई बार यहां राजधानी शिमला में जो विधानसभा परिसर है वहां का भी देखने के लिए मिला है और चेतावनी एक बार फिर इनकी ओर से सामने आई है। दरअसल पहली बात तो इन्होंने पूर्व सरकार पर कही है कि पूर्व सरकार ने स्वर्ण आयोग के गठन की मांग इनकी पूरी नहीं की और उसका खामियाजा अब यहाँ भाजपा को भुगतना पड़ रहा है, वो विपक्ष में बैठी है। अब इन्होंने सीएम सुक्खू को भी चेतावनी देते हुए ये कहा है कि पहले कांग्रेस के नेताओं ने और विशेष तौर से सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भी सत्ता में आने से पहले इनसे ये वायदा किया था कि जैसे ही कैबिनेट विस्तार होगा स्वर्ण आयोग का गठन होगा। जल्दी ही ये सरकार से इस संदर्भ में मुलाकात करने वाले हैं। अगर जल्दी ही यहाँ पर स्वर्ण आयोग का गठन नहीं होता है तो फिर ये सड़कों पर उतरेंगे और इसका खामियाजा वर्तमान सरकार को भी भुगतना पड़ेगा। साफ शब्दों में आज इन्होंने ये कह दिया है कि ये बड़ा प्रदर्शन करेंगे। हालांकि देखिए, एक इन्होंने अपनी देवभूमि जनहित पार्टी भी बनाई थी, तो इनका कहना है कि वो विकल्प भी हमेशा के लिए अब खुल गया है और आने वाले समय में जो विधानसभा चुनाव या उससे पहले पंचायत चुनाव होंगे उनमें भी अपनी भागीदारी ये दिखाने वाले हैं। अभी जो विधानसभा चुनाव हुए हैं इसमें भी हालांकि इन्होंने हर क्षेत्र से अपना उम्मीदवार उतारा था, लेकिन कहीं भी इन्हें विजय प्राप्त नहीं हो पाई। लेकिन उसके बावजूद भी देखिए ये विकल्प देने की यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इनकी ये पार्टी अब जितने भी चुनाव आने वाले समय में होने वाले हैं अपना उम्मीदवार उतारते रहेंगे। पेंशन को लेकर एक बड़ी बात कह गए हैं कि अगर अगले विधानसभा चुनावों में देवभूमि जनहित पार्टी को जीत मिलती है तो फिर सबसे पहले ये मंत्रियों की और विधायकों को मिलने वाली पेंशन ही बंद करेंगे। आज ये भी एक बड़ा बयान दिया गया है। लेकिन इस सबसे ऊपर बड़ी बात यह है कि ये दोबारा से स्वर्ण आयोग के गठन की मांग उठा रहे हैं, यानी कि एक बार फिर सड़कों पर उतरेंगे, ये चेतावनी इनकी ओर से सामने आई है। और देखिए जो इनके प्रदर्शन रहते हैं अभी तक सबसे ज्यादा उग्र माने गए हैं। अगली बात करना चाहेंगे बागवानों के पत्र से जुड़ी, जो कि सीएम सुक्खू को भेजा गया है। दरअसल 20 सूत्रीय मांग पत्र इन्होंने दिया है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो कंपनियों की दखल अंदाजी है उस वजह से काफी ज्यादा घाटा बागवानों को हो रहा है। एक ठोस नीति इनके लिए यहाँ बनाई जाए, मांग इनकी ओर से उठ रही है। दूसरी बात, पैकेजिंग मटीरियल पर जीएसटी को पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए, ये भी इन्होंने 20 सूत्रीय मांग पत्र में अपनी एक डिमांड रखी है और हिमफेड एचपीएमसी के पास बागवानों की जो भी राशि बच रही है जल्दी ही उसका भुगतान कर दिया जाए। बीज पर और कीटनाशकों पर, खाद पर सब्सिडी इन्हें प्रदान की जाए और कश्मीर की तर्ज पर सेब पर यहाँ एमआईएस लागू की जाए, ये भी इनकी ओर से डिमांड की गई है। पूर्व सरकार में भी की गई थी, काफ़ी बार इनकी ओर से भी आंदोलन हुए, लेकिन उस वक्त भी इनकी डिमांड्स पर कुछ खास गौर नहीं किया गया। लगभग एक से दो डिमांड्स पूरी हुई, लेकिन किसानों और बागवानों की ओर से कहा जा रहा है कि उन डिमांड्स में भी फिलहाल कागज़ों पर ही बातें रह गई हैं, यानी कि जिन डिमांड्स को पूरा करने की बात भी हुई केवल कागज़ों पर ही वो सीमित रह गया, इन्हें धरातल पर उसका कोई भी फायदा यहाँ पर नहीं मिल पाया है। आज ही देखिए स्कूलों को लेकर और नए दिशा निर्देश यहाँ पर एनसीईआरटी की ओर से जारी हुए हैं। अब स्कूलों में लड़का या लड़की शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, इस पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। कारण इसका ये है कि जो ट्रांसजेंडर छात्र हैं उनके साथ भेदभाव हो रहा है, ये एनसीईआरटी की ओर से माना जा रहा है। तो अब स्कूलों में लड़का लड़की ना कहकर महज छात्र शब्द का इस्तेमाल होगा। छात्र में लड़कियां भी आएंगी, लड़के भी आएंगे और ट्रांसजेंडर भी आएंगे। और दूसरी बड़ी बात, रजिस्टर में या फिर परिणाम घोषित करते वक्त लड़कियों के लिए और लड़कों के लिए अलग से कॉलम तैयार नहीं किया जाएगा, क्योंकि इससे भी भेदभाव उत्पन्न होता है। असहज जो ट्रांसजेंडर छात्र हैं वो अपने लिए महसूस करते हैं, तो अब इनके साथ ये भेदभाव ना हो इसलिए ये बड़ा फैसला लिया गया है। दिशा निर्देश का अलग से यहाँ पर मसौदा तैयार किया गया है और इस पर अब कितना अमल यहाँ किया जाता है स्कूलों में, ये आने वाला समय ही बता पाएगा। अगली बात कुल्लू से जुड़ी करना चाहेंगे, एक सनसनी भरी खबर क्योंकि यहाँ से सामने आई है। दरअसल कूड़े के ढेर में नवजात शिशु का शव मिला है। सफाई कर्मचारी जब वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा एक बोरी में नवजात शिशु का शव था। तुरंत इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने अभी इस नवजात शिशु के शव को अपने हिरासत में ले लिया है और जांच बिठाई गई है। जल्दी ही पता चलेगा कि आखिरकार कौन इसके पीछे के आरोपी हैं। चार सीपीएस को नई जिम्मेदारी यहां पर दे दी गई है, क्योंकि देखिए जो सीपीएस संजय अवस्थी और सुंदर सिंह ठाकुर हैं, इन्हें तो पहले ही मंत्रियों के साथ डिपार्टमेंट्स का जिम्मा सौंपने के लिए अटैच कर दिया गया था, लेकिन मोहन लाल ब्राक्टा, राम कुमार चौधरी, आशीष बुटेल और किशोरी लाल भी अब कामकाज संभालेंगे। मोहन लाल ब्राक्टा को विधि विभाग में मुख्यमंत्री के साथ लगाया गया है। इसके अलावा उन्हें उद्योग और संसदीय कार्य मंत्री हर्षवर्धन चौहान और राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी के साथ जोड़ा गया है। रामकुमार चौधरी को मुख्यमंत्री के साथ नगर नियोजन विभाग में, जबकि उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान के साथ उद्योग विभाग में और राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी के साथ भी राजस्व विभाग में इन्हें जोड़ा गया है। आशीष बुटेल को मुख्यमंत्री के साथ शहरी विकास विभाग की जिम्मेदारी यहाँ साझा करनी होगी, जबकि प्रारंभिक और उच्च शिक्षा के लिए उन्हें शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर के साथ जोड़ा गया है। इसी तरह से सीपीएस किशोरी लाल को कृषि मंत्री चंद्र कुमार के साथ जोड़ा गया है और वे इस विभाग में पशुपालन विभाग की ज़िम्मेदारी देखेंगे। इसके अलावा उन्हें पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह के साथ भी जोड़ा गया है। तो अब देखा जा सकता है मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना की ओर से इसे लेकर भी, क्योंकि आज आदेश जारी हो चुके हैं। सीएम सुक्खू के दौरे को लेकर भी आपको अपडेट देना चाहेंगे, क्योंकि आज ये दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं और जल्दी ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और गृह मंत्री अमित शाह के साथ मुलाकात करने वाले हैं। हालांकि ये मुलाकात पहले ही 19 दिसंबर को करने वाले थे, लेकिन जब कोविड टेस्ट इनका हुआ था प्रोटोकॉल के मुताबिक, तो फिर उसमें पॉजिटिव पाए गए थे, तो ये शिष्टाचार भेंट नहीं कर पाए थे। फिलहाल प्रदेश के मसलों को लेकर अभी ये चर्चा करने के लिए नहीं गए हैं, बल्कि एक तरह से शिष्टाचार भेंट ही ये मानी जा रही है। और जब वो वापस लौटेंगे तो सीधा हमीरपुर आएंगे, उसके बाद ही उनका शिमला आना हो पाएगा, यानी कि 26 जनवरी के लिए ही अभी शेड्यूल के मुताबिक अगर बात कहें तो वो शिमला लौटेंगे, उससे पहले दिल्ली से सीधा हमीरपुर जाने वाले हैं, अपने विधानसभा क्षेत्र भी जाएंगे। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ।